कि अधनि तो आज वह निकां कि बूह एक काम क्यां वाली है कि आपने बहुत कच्छा प्लास्टर लगा रहे होते हैं तो वह बैक स्लैब की तरह होता है कि वह हाथ के नीचे की तरफ लगेगा अगर ये हाथ की बात है और पैर के नीचे की तरफ लगेगा अगर ये पैर की बात है उसके उपर बैंड़ेजिस लपेट देते हैं यह प्लास्टर लगाता है तो उससे वो मिलू के प्लास्टर लगाते हैं तो चुछे प्लास्टर में की लिएर बनाई और एक back slab बना के रख दी और उसके पर bandage चलाई तो यह एक technicality है पर कच्छे और पक्क्य प्लास्टर के use भी अलग-अलग होते है शुराती इंजरी में कच्छा प्लास्टर लगता है जब swelling नीचे हो जाती है बैट जाती है fracture अपने जिए ठीक दिखता है तब हम उसे पक्क्य प्लास्टर में convert कर देते है वो duration के पर depend करता है कितने दिन तक वो पक्क्य प्लास्टर हम लगा के रखना चाते है कही बार operation के बाद भी हमें लगता है कि इस हाथ या पैर में सूजन आने के chances है तो support के तोर पे कच्चा प्लास्टर लगा दिया जाता है और जैसे जैसे injury और swelling set हो जाती है उसके बाद उसे हटा दिया जाता है तो ये कच्चे प्लास्टर का main काम है उस पार्ट को rest देना initial और ताजी injury के अंदर उस पार्ट को rest देना सूजन को बढ़ने से रोकना या उसको adjust करना और उस पार्ट को support देना पक्के प्लास्टर का काम होता है कि अब उसे आखिर मुकाम तक पहुचाना कि जब तक वह हड़ी जोनना हो जाए या चोट ठीक ना हो जाए तब तक करना कई दर पार्ट के अंदर मौचानी पे भी हम प्लास्टर लगाते हैं तो वहाँ भी शुवाती पार्ट में जब सूजन जादा होती है तो कच्छे प्लास्टर लगाते हैं जब सूजन कम हो जाती है और अभी पें है तो हम उसे पक्का प्लास्टर लगा जएते हैं और जैस प्रिप्सक्राइब एक यह बिस्टाइब कें फॉर्यू